नमस्कार, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। आज है 30 अगस्त, तो चलिए बिहार के 15 प्रमुख खबर के बारे में आगे इस वीडियो में जानते हैं। साथ ही फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में ये जरूर लिखें कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं, और अगर आपके मन में कोई भी सवाल हो तो आप कमेंट बॉक्स में उसे जरूर पूछें और आपकी तरफ से एक प्यारा लाइक इस वीडियो को जरूर कर दें। तो बिहार में कोरोना संक्रमण की संख्या बढ़ती ही जा रही है। अब तक कोरोना महामारी की संख्या एक लाख बत्तीस हजार नौ सौ पैंतीस तक पहुंच चुकी है। बिहार में पिछले 24 घंटों में दो हजार सतासी नए मामले सामने आए हैं। वहीं पिछले 24 घंटों में 12 लोगों की मौत भी हो चुकी है। अब तक कुल मरने वालों की संख्या छह सौ चौहत्तर तक पहुंच गई है। राज्य में अब तक एक लाख बारह हजार चार सौ पैंतालीस लोग ठीक होकर घर भी लौट चुके हैं। वहीं पिछले 24 घंटों में सत्ताईस सौ उनपचास संक्रमित मरीज स्वस्थ होकर घर लौटे हैं। तो बिहार के साढ़े तीन लाख शिक्षकों को सरकार की तरफ से तोहफा मिलेगा। शिक्षकों का वेतन 1 अप्रैल 2021 से 15% बढ़ा दिया जाएगा। बिहार के कुल तीन लाख सत्तावन हजार शिक्षकों के वेतन में 15% की दर से तीन हजार से छियालीस सौ रुपये तक प्रति माह वेतन में वृद्धि होगी। वेतन वृद्धि का लाभ शिक्षकों को 1 अप्रैल 2021 से मिलेगा, यानी विभिन्न स्तर के शिक्षकों को लगभग सत्ताईस हजार से पैंतीस हजार रुपये प्रति माह वेतन भुगतान होगा। इन शिक्षकों को ईपीएफ का लाभ 1 सितंबर 2020 से मिलेगा। प्रति माह पंद्रह हजार रुपये पर तेरह प्रतिशत ईपीएफ में सरकार अंशदान करेगी, यानी सरकार ईपीएफ मद में उन्नीस सौ पचास रुपये प्रति माह जमा कराएगी। प्रारंभिक से लेकर उच्चतर माध्यमिक के स्कूलों के शिक्षक और पुस्तकालय अध्यक्ष को वेतन और ईपीएफ का लाभ मिलेगा। बिहार कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और बेगूसराय के बछवाड़ा से विधायक रामदेव राय का निधन हो गया है। वे कैंसर से पीड़ित थे और कई माह से उनकी तबीयत खराब थी। सोमवार की रात उनकी स्थिति गंभीर हो गई थी, जिसके बाद उन्हें पटना के एक निजी अस्पताल में भर्ती कराया गया था। अस्पताल में इलाज के दौरान उन्होंने अंतिम सांस ली। रामदेव राय के निधन से बिहार कांग्रेस में शोक की लहर फैल गई है। कांग्रेस के नेताओं ने शोक व्यक्त किया है। राजद नेता तेजस्वी यादव, विधानसभा अध्यक्ष विजय चौधरी समेत कई नेताओं ने रामदेव राय को श्रद्धांजलि दी। कोरोना वायरस की रोकथाम को लेकर लागू लॉकडाउन के बाद अनलॉक का तीसरा चरण कल खत्म होने वाला है। 1 सितंबर से पूरा देश में अनलॉक 4.0 की शुरुआत हो जाएगी। भारत सरकार ने अनलॉक 4.0 को लेकर नई गाइडलाइन जारी कर दिया है। सरकार ने 7 सितंबर मेट्रो को सरकार की ओर से सारी एसओपी का ख्याल रखते हुए चालू करने का निर्देश दिया है। भारत सरकार ने फिलहाल 30 सितंबर तक स्कूल, कॉलेज और अन्य शैक्षणिक संस्थान को बंद रखने का आदेश दिया है। गाइडलाइन में कहा गया है कि एक सिस्टम के तहत मेट्रो सेवाएं शुरू की जाएंगी, यानी फिलहाल पहले की तरह मेट्रो में भीड़ होगी, इसके लिए एक सिस्टम बनेगा। इसके अलावा जो ओपन एयर थिएटर्स हैं वो भी 21 सितंबर 2020 से खोल दिए जाएंगे।
बिहार में इन दिनों परिवहन सचिव संजय कुमार अग्रवाल के निर्देश पर जिलों में विशेष अभियान चलाया जा रहा है। बिना हेलमेट और सीट बेल्ट वाले ड्राइवरों पर कड़ी कार्रवाई की जा रही है। राज्य के एनएच एसएच पर हेलमेट सीट बेल्ट विशेष जांच अभियान चलाया जा रहा है। कानून तोड़ने वालों पर विभिन्न धाराओं के तहत जुर्माना भी वसूला जा रहा है। इस दौरान बिना हेलमेट सीट बेल्ट वाहन चलाने वाले वाहन चालकों पर कार्रवाई की गई। जांच अभियान के दौरान सड़क सुरक्षा नियमों का उल्लंघन करने वाले चार सौ छप्पन उल्लंघनकर्ताओं पर विभिन्न धाराओं के तहत लगभग साढ़े आठ लाख रुपये का जुर्माना लगाया गया। वहीं दूसरी ओर बिहार के अन्य जिलों की तुलना में राजधानी पटना कोरोना संक्रमण से सबसे ज़्यादा प्रभावित है। यहां अब तक बीस हज़ार से ज़्यादा हो चुके हैं। कल भी पटना में 312 नए कोरोना मरीजों की पुष्टि हुई है। राजधानी पटना के सड़कों पर ऐसे लोग की कमी नहीं है जो बिना मास्क के घूमते नजर आए हैं। इन लोगों को ऐसा करने से रोकने के लिए और इनमें जागरूकता लाने के लिए जिला प्रशासन ने फिर से जागरूकता अभियान चलाया है। इसके लिए राजधानी की सड़कों पर मास्क चेकिंग तेजी कर दी गई है। इस दौरान अब तक मास्क न पहनने पर जुर्माना के तौर पर ढाई लाख आठ सौ पचास रुपये की वसूली की गई है। दानापुर रेल मंडल के इस्लामापुर नटेसर नई लाइन पर अब ट्रेनें दौड़ेंगी। इस लाइन के स्टेशनों के निरीक्षण के बाद ट्रेनों के परिचालन को मंजूरी मिल गई है। दरअसल 13 अगस्त को 21 किलोमीटर लंबे इस्लामेसर नई लाइन का सफलतापूर्वक निरीक्षण किया गया था। रेल सुरक्षा आयुक्त पूर्वी सर्किल ए एम चौधरी ने इस्लामापुर, खुदागंज, हरिसिंगार हाल्ट, कटारी एवं नटेसर स्टेशनों का भी निरीक्षण किया था। निरीक्षण के बाद इस लाइन पर 110 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से स्पीड ट्रायल भी किया गया था। बिहार के बगहा में टीकाकरण के बाद दर्जनों बच्चे बीमार हो गए। बीमार होने के बाद गांव में ही एक बच्चे की मौत हो गई और वहीं सत्रह बच्चों को बगहा अनुमंडल अस्पताल में भर्ती कराया गया है।
बताया
जाता है कि नियमित टीकाकरण के दौरान बगहा दो प्रखंड के मेनाहा गांव में एएनएम ने बच्चों का टीकाकरण किया था। हालांकि इस टीकाकरण की विशेष जानकारी न ही स्थानीय लोगों की थी और न ही बच्चों के परिजनों को। बच्चों के बीमार पड़ने के बाद आसपास के क्षेत्रों में हड़कंप मच गया है। वहीं मामले की सूचना मिलते ही स्वास्थ्य विभाग की टीम हरकत में आ गई है और पूरे मामले की जांच में जुट गई है। अगली बड़ी खबर, पटना गया सहित तीन रूटों पर सितंबर से चल सकती है मेमू ट्रेनें। सितंबर के पहले सप्ताह से मोकामा बिहटा, पटना मुगलसराय और पटना गया रेलखंड पर ट्रेनें चलाई जा सकती है। इसको लेकर पूर्व मध्य रेलवे ने प्रस्ताव भेजा गया है। प्रस्ताव पर राज्य सरकार से सहमति मांगी गई है। संभावना है कि अगले सप्ताह के बुधवार तक राज्य सरकार से सहमति मिल जाए और इसके बाद मेमू ट्रेन का परिचालन शुरू हो जाएगा।
अगली खबर बिहार के मुजफ्फरपुर जिला से है। पुलिस वाहन चेकिंग कर रही थी, लेकिन इस दौरान भीड़ ने पुलिस पर हमला कर दिया। इस हमले में पंद्रह से अधिक पुलिसकर्मी घायल हो गए। भीड़ ने एक कार में आग भी लगा दी। यह घटना बगही चौक के पास की है। घटना के बारे में बताया जा रहा है कि सिगोला पुल के पास पुलिस वाहन चेकिंग कर रही थी। इस दौरान ही फतेहा इलाके के बाइक सवार युवक को पुलिस ने रोका तो वह घबराकर बाइक समेत सड़क पर गिर गया। पुलिस ने उठाकर जांच के बाद उसे छोड़ दिया। इससे नाराज युवकों ने पुलिस को धमकी दी और कहा कि सबक सिखाएंगे। कुछ देर बाद सैकड़ों युवक पहुंचे और थाने की गाड़ी को घेरकर लाठी डंडे से पुलिस पर हमला कर दिया। सुशांत सिंह राजपूत मौत के मामले में एक और बड़ा खुलासा हुआ है। सुशांत के निधन के बाद मुंबई पुलिस ने कहा कि ये सुसाइड केस है, लेकिन अब कूपर हॉस्पिटल के उस कर्मचारी की चौंकाने वाला बयान दिया है जो सुशांत के निधन के बाद उनके शव को पोस्टमार्टम के लिए हॉस्पिटल और फिर शमशान घाट लेकर गया था। उस शख्स का दावा है कि सुशांत का मर्डर हुआ है। सुशांत की बहन श्वेता सिंह कीर्ति ने एक वीडियो सोशल मीडिया पर शेयर किया है, जिसमें हॉस्पिटल कर्मचारी ये दावा कर रहा है कि सुशांत का मर्डर हुआ है। एक निजी टीवी को दिए इंटरव्यू की क्लिप श्वेता ने शेयर की है। उसमें उस शख्स ने सुशांत की लाश के बारे में कई चीजें के बारे में बताई है। सुशांत सिंह राजपूत मामले में शक के दायरे और सवालों के घेरे में जो नाम सबसे ज्यादा है वह नाम है रिया चक्रवर्ती का। सोशल मीडिया पर सुशांत के परिवार से लेकर उनके फैंस तक न सिर्फ कई बार उन पर गंभीर आरोप लगा चुके हैं, बल्कि उनकी गिरफ्तारी की मांग भी उठती रही है। इन सब के बीच जांच एजेंसी सीबीआई इस मामले में लगातार दो दिन से उनसे पूछताछ कर रही है। दो दिन से सीबीआई के सवालों से तंग आई रिया चक्रवर्ती ने सीबीआई से शिकायत की है कि उनका हैरेसमेंट किया जा रहा है। इस शिकायत को सुनने के बाद सीबीआई के अधिकारी ने उन्हें जवाब दिया है कि ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर हमें आपका हैरेसमेंट करना होता तो हम आपको पटना बुलाते, लेकिन हमें पता है आप वहां सुरक्षित नहीं रहती। यही वजह है कि हम मुंबई में आपसे पूछताछ कर रहे हैं। बिहार सरकार ने आईटीआई के लिए तीन हजार से अधिक पदों का सृजन किया है। इसमें शिक्षक से लेकर चतुर्थ वर्गीय कर्मी तक के पदों का सृजन किया गया है। बहुत जल्द ही इन पदों पर नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। इसके लिए पूरी तैयारी भी कर ली गई है। इस बारे में श्रम संसाधन विभाग के अधिकारियों ने बताया कि पंद्रह साल पहले ही सरकारी आईटीआई की संख्या कम थी, लेकिन इतने दिनों में आईटीआई की संख्या तीन गुना बढ़ गई है। इस कारण विभाग ने तीन हजार पच्चीस पदों पर सृजन किया है। हिंदुस्तान अवामी मोर्चा के नेता जीतन राम मांझी एनडीए के चौथे घटक होंगे। रविवार को मांझी इसकी घोषणा कर सकते हैं। 20 अगस्त को महागठबंधन से अलग होने के बाद जीतन राम मांझी अपने लिए नए गठजोड़ की तलाश कर रहे हैं। एनडीए में शामिल होने का फैसला करने से पहले उन्होंने जाप, वीआईपी और अन्य पार्टियों से भी बात की थी। चुनाव से पहले बिहार में तीसरे मोर्चे के आकार लेने की कम संभावनाओं को देखते हुए उन्होंने एनडीए में शामिल होने का फैसला किया है।
सीएम नीतीश के गृह जिले में क्राइम अनकंट्रोल हो चुका है। हत्या, लूट, रेप आदि की घटनाएं अब आम हो चुकी है। लोगों में सरकार और प्रशासन के खिलाफ काफ़ी नाराजगी को देखने को मिल रही है। साथ ही अब लोग दहशत के साये में जीने को मजबूर हो गए हैं। ताज़ा मामला छविलालपुर थाना क्षेत्र का है। दरअसल दो दिनों से इंटर का छात्र लापता था और आज धान के खेत में उसका शव बरामद किया गया है। शव मिलते ही इलाकों में सनसनी फैल गई है। मृतक की पहचान छबीलापुर थाना क्षेत्र के दोगी गांव निवासी राजकुमार यादव के पुत्र चंदन कुमार के रूप में की गई। चंदन गुरुवार को अंडवास हाई स्कूल में इंटर का फॉर्म भरने गया हुआ था, तब से वह वापस नहीं लौटा, जिसके बाद उसकी खोजबीन की जा रही थी। इसके साथ ही आज के समाचार में इतना ही। डेली बिहार की बड़ी खबर जानने के लिए आप Bihari Media को जरूर सब्सक्राइब करें।